डिक्टीशन करती सोवस्वंत्र प्रतीमनट इस्टार्ट किसी काम को व्यवस्था के साथ किया जाए तो उसमें कोई भी परेशानी नहीं होती यदि हमारे कामों में व्यवस्था की थोड़ी सी भी तुटी हो जाए तो हमारे काम बिगर जाते हैं और हम उन्नती नहीं कर सकते हैं सभी बड़ी बड़ी संस्थाएं नियम अनुसार ही चल रही हैं बिना नियम और अनुसासन के ना तो कोई व्यवशाई चल सकता है और ना सामाजिक उन्नती ही की जा सकती है क्या व्यापारी और क्या नेता सभी को नियमों पूर्वक कार करने से ही सफलता प्राप्त होती है व्यवशाई में तो विशेश तोर पर नियम तथा व्यवस्था अत्यंत आवश्यक है बिना किसी दक्ष प्रवंधक के और अनियमित्ता दूर किये बिना व्यवशाय में सफलता प्राप्त कर पाना असंभव है किसी भी बड़े कार खाने को देख लीजिए नियम पूर्वक काम कर पाने से ही वह उन्नत हो सका है यदि थोड़े सी भी गरबड़ी हो जाए तो सारा व्यवशाय ही चौपट हो जाए यही नहीं कोई भी और कितना ही जटिल व्यवशाय हो व्यवस्था से ही सुचारू रूप से चल सकता है कई आव्यवस्थित व्यक्ति यह सोचते हैं कि मुख्य लक्ष की और देखना ही आवश्यक है संबंधित बातों की विशेश व्यवस्था करने की आविशकता नहीं परन्तु वास्तविक्ता या है कि लक्ष से संबंधित छोटी छोटी बातों की व्यवस्था परम आवशक है जो व्यक्ती छोटी छोटी बातों को ध्यान में नहीं रखता उससे यह आसा कैसे की जा सकती है कि वह बड़ी एवं जटिल बातों को संबहा लेगा यदि छोटी छोटी बातों की ओर ध्यान ना दिया जाए तो सारा व्यवस्था ही चौपट हो जाए यदि व्यवस्था ना की जाए तो व्यक्तियों का बहुत सा समय और धन नश्ट हो जाए उचित व्यवस्था करके ही सकती और समय की बचत की जा सकती है नियम पर चलते रहने से समय और सकती दोनों ही बचत होती है नियमित व्यक्ति अपनी वस्थमों को इधर उधर नहीं फेकते बलकी एक नियत इस्थान पर रखते हैं जिससे उन्हें ढूनने में समय या सकती नश्ट नहीं करनी परती इस प्रकार उनकी सकती और समय अन्य लाब परद कारियों में लगते हैं नियम पालन करते अर्थात व्यवस्था में बने रहने से ऐसी बुद्धी इस फुटित होती है जिसकी शाहता से बड़े से बड़े काम बहुत आसानी से हो सकते हैं व्यवस्था के कारा नियमित व्यक्ति थोड़े समय में इतना अधिक काम कर लेता है कि लोगों को आस्चरिय होने लगता है व्यवस्थित होने के कारा उसे सफलता ही सफलता मिलती जाती है जबकि अनियमित व्यक्ति सफल असफल ही होता है अतह यह आवश्यक है कि नियमों का पालन ज्रता पूर्वक किया जाए तब उद्देश से पूर्ण हो सकता है अन्यथा नहीं समाज की उन्नती भी नियम और अनुसासन पर ही आस्रित है यदि नियमों के क्रम को समाप कर दिया जाए तो उन्नती रुख जाएगी क्या साहित्य क्या समाज और क्या धर्म सभी की उन्नती नियमों का कड़ाई के साथ पालन करनी के कारां ही हो सकती है जिस साहित्य समाज और जिस धर्म के नियमों का पालन द्रणता से नहीं हो सका वह साहित्य समाज और धर्म नश्ट हो गया केवल दस अंकों की ववस्था के आधार पर ही गनित में आसाती उन्नती प्राप्त की जा सकती है वर्तमान समय की बड़ी से बड़ी मुशीने ववस्था के कारण ही सफलता पूर्वक काम कर रही है उनकी ववस्था के कुछ आधार भूत नियम है उन्हीं के अनुसार वे अपना कारे कर रही है यदि उनके नियमों अत्वा व्यवस्था में थोड़ी सी भी कमी की जाए या धील दी जाए तो वे मुशीनी काम करना बंद कर दें और सब बेकार ही पड़ी रह जाएं नियम द्वारा कठिन से कठिन एवं पेचीदा काम भी सरल हो जाता है आकास के तारे तथा अन्य ग्रह कितनी व्यवस्था से और नियम पूर्वत अपने अपने मार्ग पर चल रहे हैं इनमें तनिक सी भी गड़बड़ी नहीं हो पाती यदि हो जाए तो साज संसार में प्रलय हो जाए और संसार समाप्त हो जाए वेज्यानिक लोग संसार के असंख्य पदार्थों को दूर्बीन की साहिता से देखते रहते हैं और आविशक्ता के समय वे उनके बारे में सब कुछ बता देते हैं ऐसा इसलिए संभव हो पाता है कि वेज्यानिक उन पदार्थों का अध्यन करते समय उनके नियमों का भी हम धर्म, राजनी, व्यापार, शिक्षा, यात्रा और सरकार आदी की बातें करते हैं पर क्या हम या भी जानते हैं कि इन बातों के बारे में हमने ग्यान कैसे प्राप्तिया और उसे नियम बद करके पुष्टकों में लिपी बद किया इन सब के लिए नियम अनुसार कार्य करना अपिक्षित रहा है सफलता प्राप्त करने के लिए नियम पालन करने की अत्यंद आविशिक्ता है नियमों ने ही समाज, देश, राष्ट, एवं संसार के लोगों को एक सूत्र में बांध रख्था है यद्यपी हमारे विचार, उद्देश भिन्न भिन्न हैं इसमें कोई संदे नहीं कि संसार में ऐसे व्यक्ति भी हैं जो किसी नियम, व्यवस्था, अत्वा, अनुसासन को नहीं मानते कुछ लोग नियमों के आधार पर समाज को एकता के सूत्र में बांध देते हैं एक समय की बात है जब हमारे नगर इलहाबाद को भीशर बाल का सामना करना पड़ा था उस समय मैं बहुत छोटा था तथा तथा तीसरी कक्षा में पड़ता था मैं स्वयम तो समाचार पत्र नहीं पल सकता था किन्तु उन दिनों प्राया नित्य की चर्चा का विशय बाल ही रहा करता था जैसे ही समाचार पत्र वाहक का स्वर सुनाई पलता अख़बार ले जाओ वैसे ही भाईया एवं दीदी जपट कर बाहर दौरते और अख़बार की खीच्टान मच जाती अंत में माता जी अथवा पिता जी उन्हें सांथ कराते फिर हम सब अतीव उत्सुकता से बाल की खबरे सुनने बैठ जाते एक दिन पिता जी ने अतिचिंतित होकर हमें समाचार सुनाया कि आगरा और दिल्ली की और भारी वर्षा हो रही है जिससे यमना नदी में भीशर बाल आ गई है उन दिनों इलहाबाद में भी वर्षा की जड़ी लगी हुई थी और गंगा में भी बाल आने लगी थी हमारा सहर इलहाबाद तीन दिसाओं थी गंगा और यमना नदियों से घिरा हुआ था इसलिए यह पूरी आसंका थी कि हमें वीशर बाल का प्रकोप सहिना पड़े दूसरे दिन ही पिता जी ने हमीं समाचार पत्र में छपी कबर सुनाई कल तक प्रियाग को भी वीशर बार का सामना करना पड़ेगा जिधर देखिये उधर बार की चर्चा हो रही थी इस्टाउ अगर आप हिंदी स्टेनोग्राफी से केंदर और राज सरकारों दोरा निकाले जाने वाले स्टेनोग्राफर एपियस और विधान सबार रिपोर्टर पार्लियामेंटरी रिपोर्टर के स्किल टेस्ट की कम्प्लीट तैयारी करना चाते हैं और साथ ही सौट हेंड की स्पीड बढ़ाने के लिए एडवांस आउटलाइन की सिरीज प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे पेट गुरुप से जुड़ने के लिए नीचे दिये गए टेली ग्राम नंबर पर संपर्क कर सकते हैं